आज हम बनाएंगे चांदनी चौक के मशहूर पिन्नी छोले और साथ में गर्मा गर्म इसके साथ सर्व किए जाने वाले गाजर और मूली का इंस्टेंट अचार। साथ में बिल्कुल कागज़ की तरह फूले फूले भटूरे बनाएंगे, जिससे खाने का मज़ा एकदम दुगना हो जाएगा। तो बहुत टेस्टी और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है, पूरी रेसिपी को ध्यान से देखिएगा। तो ये चांदनी चौक के मशहूर छोले बनाने के लिए रात भर मैंने भिगोकर छोले ले लिए हैं। छोले आप कोई सा भी ले सकते हैं। उसके बाद तीन चार पानी वॉश करके इसको कुकर में ट्रांसफ़र करना है उबलने के लिए। इसको उबालने का थोड़ा तरीका अलग है। यहाँ पे मैं 500 सौ एम एल पानी अभी डाल रही हूँ, 200 सौ एम एल बाद में डालूँगी। टोटल 700 एम एल पानी का यूज कर रही हूँ। दो चम्मच इसमें आंवले का पाउडर ऐड करना है। अब यहाँ पे हमने दो प्याज स्लाइस में कट करके, दो टमाटर, दो चम्मच अनार के दाने, हरी मिर्च फाड़ के ले लिया है, दो तीन लहसुन बीस से फाड़ के ले लिया है। इन सब चीज़ों को हमें कुकर में ऐड कर देना है। अब इस तरीके से कुकर में ऐड करने के बाद इसमें जाएंगे कुछ मसाले। तो ये उबाले भी बिल्कुल अलग तरीके से जाते हैं, इसलिए आपको पूरी रेसिपी देखना बहुत ज़रूरी है। अब नमक ऐड करेंगे इसमें एक चम्मच और साथ ही में आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर, हल्दी पाउडर ज़्यादा नहीं जाता है इसमें, आधा ही चम्मच ऐड करिएगा, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और इसमें ऐड करने के लिए एक पोटली तैयार करेंगे जिसमें दो चम्मच हमने डाला है चाय पत्ती, दो इलायची, पाँच लौंग, एक मोटी इलायची, एक जावित्री का फूल हमने रखा है, एक टुकड़ा दालचीनी, एक स्टार रखा है हमने यहाँ पे जो जिसे चक्री का फूल बोलते हैं, पाँच से सात दाने काली मिर्च के। इन सबको बांध कर किसी धागे से इस तरीके से हम लपेट लेंगे तो एक पोटली तैयार हो जाएगी। और मसालों के इस पोटली को आप मलमल के कपड़े में इस तरीके से बांधेंगे तो अच्छे से इनका फ्लेवर मसाले का जो है छोले में आता है। बस इस पोटली को इसमें ऐड करना है। इसके बाद दो चम्मच कच्चा सरसों का तेल ऐड कर देना है। गैस की फ्लेम ऑन करके आपको इस कुकर को टोटल पाँच सीटी लेना है। पहले जो है आपको तीन सीटी हाई फ्लेम पे लेना है, दो सीटी मीडियम फ्लेम पे लेना है। उसके बाद जब तक ये सीटी देता है तब तक हम भटूरे के लिए आटा लगाएंगे। 500 ग्राम मैदा लिया है, इसमें एक चम्मच सूजी का जाएगा और आधा चम्मच इसमें बेकिंग पाउडर और आधा चम्मच से वन फोर्थ टेबल स्पून इसमें जाएगी चीनी का पाउडर मैंने लिया है, आप साबुत चीनी भी ले सकते हैं। और उसके बाद दो चम्मच इसमें दही जाएगा। दही सूट करने से रह गया है वो आप ज़रूर ऐड करिएगा, ज़्यादा नहीं ऐड करिएगा, दो चम्मच दही जाएगा सिर्फ। और उसके बाद गुनगुने पानी से हमको ये आटा सॉफ्ट सॉफ्ट लगा के तैयार कर लेना है। पहले आप आटे को इस तरीके से हाथों से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इकट्ठा कर लीजिए। जब ये इकट्ठा हो जाए तब आपको इसको पटक पटक कर जो है आटे को लगाना है। पटक पटक कर आटा लगाने से आटा जो है बहुत लचीला बनता है और बहुत ही अच्छे से आपके भटूरे जो है एकदम कागज़ की तरह फूल के आएंगे। आटा जब लग के तैयार हो जाए तो हाथों में थोड़ा सा ऑयल लीजिए और आटे में चारों तरफ से लगाकर इस तरीके से इसको चिकना कर लीजिए। और चिकना करने के बाद इस आटे को कम से कम 30 मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा 40 मिनट इतना ही आपको रेस्ट देना है। किसी बाउल में रखिए, प्लेट से ढकिए, ऊपर से किसी कपड़े से ढक दीजिए और किसी गर्म जगह पे आप इसको रख दीजिए जिससे कि जल्दी आपका आटा तैयार हो जाए। अब चलिए छोले भी तैयार हो गया है, इसको चेक कर लेते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया छोलों का कलर आया है और इन मसालों का काम अब हो गया है। इनको निकाल कर पोटली को बाहर रखेंगे और छोले देखिए दबाकर जब हम चेक करते हैं तो बिल्कुल छोले पककर तैयार हो गए हैं। तो बस अब इन छोलों को हमें इसी तरीके से रख देना है और छोलों को आज हम बढ़ाएं बनाएंगे लोहे की कढ़ाई में, सॉरी लोहे की कढ़ाई में। यहाँ पे चार से पाँच चम्मच आप सरसों का तेल ऐड करिए, दो तेज पत्ते उसमें तोड़ कर ऐड कर दीजिए, एक चम्मच जीरे का ऐड करिए, साथ में आधा चम्मच आप हींग का ऐड करिए छोटे चम्मच से। और जब ये सब चीज़ें हो जाएं तो दो चम्मच भर के यहाँ पे चाहे कद्दूकस करके ले लीजिए या तो आप यहाँ पे पेस्ट लीजिए, अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है तेल में। जब वो भुन जाए तो दो प्याज को आपको यहाँ पे कद्दूकस करके ले लीजिए या बारीक कट करके ले लीजिए। मैंने यहाँ पे कद्दूकस करके लिया है, उसको भी ऐड कर देना है। अब प्याज को अच्छे से हमें भूनना है जब तक कि प्याज जो तले में लगती है कढ़ाई में, लोहे की कढ़ाई में ही आप इस छोले को बनाइएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स, यकीन मानिए। एक बार आप रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके देखिएगा, आप खुद समझ जाओगे। जब ये प्याज अच्छे से ब्राउन होने लगे तब आपको आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करना है, साथ में दो टमाटर की प्यूरी ऐड करिए या कद्दूकस करके ऐड करिए। और उसी कटोरी को धुलकर हमने आधा कटोरी पानी ऐड कर दिया है जिससे कि ये मसाले अच्छे से फूल जाएं। गर्म पानी ऐड करने से टमाटर अच्छे से भुन जाते हैं और तेल जल्दी रिड्यूस करते हैं। बाकी कोई मसाले आपको ऐड नहीं करना है। यहाँ पे मैंने ऐड किया है जो मसाला वो एवरेस्ट का छोले मसाला आप ले लीजिए। वैसे मैं तो घर का बना हुआ मसाला ऐड करती हूँ, आप चाहें तो एवरेस्ट का मसाला बेस्ट होता है उसको ले लीजिए। और उसी के साथ जब एवरेस्ट का मसाला ऐड करिए तब आप इसमें दो कप के करीब गुनगुना पा, गर्म पानी, उबलता हुआ पानी आपको ऐड करना है जिससे कि आपके मसाले जल्दी फूल जाएंगे और बहुत जल्दी तेल रिड्यूस कर देंगे। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा धनिया और पुदीने का दो चम्मच यहाँ पे पेस्ट ऐड किया है बना के। अगर आपके पास जो है पुदीना है बारीक सूखा हुआ पुदीने का पाउडर है तो आप एक चम्मच वो ऐड कर दीजिए। फिर धनिया आप कट करके डाल दीजिए। नहीं है तो पेस्ट हमको बनाना था तो थोड़ा सा पेस्ट बनाते नहीं बन रहा था, इसलिए थोड़ी धनिया भी ऐड करी है उसमें। तो दो चम्मच हमने उसका पेस्ट ऐड किया है। बाकी यहाँ पे आपको हल्दी वगैरह कुछ भी धनिया वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आप छोले मसाला दो से तीन चम्मच भर भर के डाल दीजिएगा। और उसके बाद आपको गर्म पानी डाल डाल कर इसको तब तक पकाना है जब तक कि अच्छे से तेल रिड्यूस हो जाए। अब जब मसाले पक गए हैं तो इसमें जो छोले हमने उबाल के रखा था उसको फटाफट से इंस्टेंटली आपको इसमें कढ़ाई में डाल देना है। डालने के बाद एक बार अच्छे से इसको मिक्स करिए, उसके बाद इसमें पानी डालिए ज़रूरत के अनुसार। तो यहाँ पे मैंने दो कप के करीब पानी डाल दिया है, तीन से चार करछी भर भर के पानी ऐड कर दिया है। पानी ऐड करने के बाद आधा घंटा आपको मीडियम फ्लेम पर इसी तरीके से इसको पकाना है। पकाने के बाद में आधा घंटा पकाने के बाद में आपको करना है एक मैसर लेना है और तीन से चार बार इसको सिर्फ आप बीच-बीच में छोले को दबा देना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है ये। आपने देखा होगा तीन से चार बार ही आपको दबाना है और उसके बाद साइड में हटा देना है, फिर इसको मिक्स कर देना है। फिर से आपको इसको जो है आधे घंटे के लिए एकदम लो फ्लेम पर छोले को रख देना है। अब ये छोले बन गए हैं बिल्कुल भटूरे से खाने वाले। छोलों का कलर ये नहीं है फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया कलर आया है। ये जो पिन्नी छोले बनते हैं ये बहुत टेस्टी होते हैं और इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है। ये तो लाइट जल रही है, अभी मैं आपको लाइट बंद करके इसका ओरिजिनल कलर दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया जो है इसकी कंसिस्टेंसी है, बिल्कुल भटूरे से इसी तरीके के छोले खाए जाते हैं। तो अभी ये छोले तैयार नहीं हुआ है, अभी इस पर एक तड़का लगेगा। तो पहले आपको हम लाइट बंद कर दिया है मैंने। ये देखिए, ये है इन छोलों का ओरिजिनल कलर और टेस्ट की तो आप बिल्कुल बात ही मत कीजिए, इतना ज़बरदस्त इस छोले का टेस्ट है। तो इसके लिए एक पैन लिया है, इसमें हमने डाला है दो चम्मच सरसों का तेल और आधा चम्मच हींग, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और बारीक कटी हुई एक मुट्ठी धनिया। आप चाहें तो पुदीना भी ले सकते हैं यहाँ पे। और इसको फटाफट से तड़के को जो है इस पे जो है ऐड कर देना है छोलों के ऊपर आपको। अब देखिए क्या ज़बरदस्त इसमें खुशबू आ रही है छोले में और क्या ज़बरदस्त इसका जो है कलर आया है, कितना शाइन है इस छोले में, ये आप देख सकते हैं। तो छोले तैयार हो गए हैं। चलिए उसी पैन में मैं इसके साथ सर्व करने वाले इंस्टेंट बनने वाला गाजर और मूली का अचार बनाऊंगी, जो इस पिन्नी छोले के साथ में और भटूरे के साथ चांदनी चौक में सर्व किया जाता है और सभी को बहुत पसंद आता है। तो देखिए इसमें हमने डाला है दो चम्मच तेल, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच कलौंजी और एक चुटकी हींग। इन सब चीज़ों को डालकर आप मूली और गाजर को धुलकर छीलकर लंबे लंबे पीसेस में इस तरीके से कट कर लेना है, सुखा लेना है। उसके बाद में आपको तेल में डालकर इसको फ्राई करना है इस तरीके से। फ्राई करने के बाद जब आपके ये टेन परसेंट कुकड हो जाएंगे मूली और गाजर, तब आपको इसमें पीली वाली जो सरसों होती है उसको दरदरा पीस कर डाल देना है, मोटा मोटा दो दाल निकाल कर। साथ में एक चम्मच हल्दी, नमक स्वाद के अनुसार। ये दो चम्मच जो है मसाला है, ये खड़ी धनिया, सौंफ और कलौंजी, जीरा, इन सब चीज़ों को भून कर मोटा दरदरा पीस लिया है। तो ये मैं पीस के रखती हूँ, आपको इसका Ingredients मैं दे दूँगी। और साथ में जो है कश्मीरी मिर्च आधा चम्मच ऐड कर दिया है और इसके साथ ही ऐड करना है आपको इसका मैजिक Ingredients. ये पानी नहीं है, ये है विनेगर। जो विनेगर होता है, कम से कम तीन से चार चम्मच विनेगर ऐड करिए। उसके बाद आप चाहें तो हरी मिर्ची भी ऐड कर दीजिए। वैसे वहाँ पे हरी मिर्ची नहीं सर्व की जाती है, सिर्फ गाजर और मूली का अचार सर्व किया जाता है, लेकिन हमें इसके साथ में हरी मिर्च बहुत अच्छी लगती है। तो गैस बंद करने के बाद लास्ट में आप हरी मिर्च ऐड करिएगा, जिससे कि आपकी मिर्च जले नहीं। और आधे घंटे ही आप इसको रखिए ढककर साइड में, अचार आपका खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो अचार तैयार हो गया है। चलिए फटाफट भटूरे निकालते हैं। तो एक बार आटा खोलकर चेक कर लेते हैं। तो आटा बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए। देखिए कितना बढ़िया लचीला आटा भटूरे का बनके तैयार हुआ है। और फटाफट से इस तरीके से आपको लोई तोड़ना है और हाथों से इस तरीके से आसानी से जब आपकी लोई जो है निकल कर टूट जाती है तो समझिए आपका आटा बिल्कुल परफेक्टली तैयार हो गया भटूरे बनाने के। तो इस तरीके से लोई तोड़कर हम निकाल लेंगे और फटाफट इसको जो है आप चकले पर चाहें तो चकले पे बना सकते हैं और चाहें तो काउंटर को ही आप अच्छे से, जो किचन काउंटर टॉप है हमारा, उसको अच्छे से क्लीन कर लीजिए और इस पर आपको भटूरे बेलते हुए बहुत अच्छे से बनेगा। एक बार हल्का सा ऑयल लगा के आप एक बार पलटिए, उसके बाद आपको पलटने की ज़रूरत नहीं है। हाथों से बेलन से इस तरीके से चारों किनारे पर बेलते हुए बढ़ाते हुए भटूरे, चाहे तो लंबे शेप में चाहे तो गोल शेप में, बहुत तरीके से बनते हैं। भटूरे का कोई शेप नहीं होता है पर्टिकुलर। तो गरम तेज़ धुआंधार तेल जब गरम हो जाए तो फटाफट आपके भटूरे आप तभी उठाइए जब आपका तेल एकदम धुआंधार गरम होके रेडी हो जाए। और गर्मा गर्म तेल में डालते ही आपके भटूरे फटाफट से इस तरीके से फूल कर आएंगे। और गर्मा गर्म भटूरे हम आपको इस तरीके से निकालिए और आपको कितना अच्छे से ये भटूरा फूल रहा है आप देख सकते हैं। और इस तरीके से गर्मा गर्म भटूरे बनाइए और छोले के साथ में एंजॉय कीजिए। तो एक भटूरे हमने आपको बेल कर दिखा दिया है, दूसरा भी मैंने बेल कर तैयार कर लिया है, इसको भी फटाफट से निकाल लेते हैं। फिर आपको हम दिखाते हैं कि कितने पतले एक्चुअली में ये भटूरे बने हैं और एक भी भटूरे फूटेगा नहीं, तेल बहुत कम एब्जॉर्ब करेगा ये। तो देखिए एक और भटूरे तैयार हो गए। इस तरीके से हमको सारे भटूरे निकाल कर तैयार कर लेना है और गर्मा गर्म भटूरे निकालिए और छोले, पिन्नी छोले के साथ में सर्व कीजिए। तो ये जो है चांदनी चौक में खाई जाने वाली बहुत ही फेमस डिश है। वहाँ पे पिन्नी छोले के साथ गाजर मूली का अचार और ये भटूरे गर्मा गर्म निकाल के सर्व किए जाते हैं। तो देखिए एक भटूरे मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। देखिए कितने बिल्कुल कागज़ की तरह पतले भटूरे बने हैं और बिल्कुल भी तेल एब्ज़ॉर्ब नहीं हुआ है इसके अंदर, एकदम ड्राई भटूरे हैं, आप देख सकते हैं। तो भटूरे तैयार हैं। आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलिएगा। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट करके बता दीजिएगा, बिल्कुल भी कंजूसी ना कीजिएगा। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो गर्मा गर्म जो है भटूरे निकालिए और पिन्नी वाले छोले, साथ में गाजर मूली का अचार, प्याज, टमाटर, नींबू के साथ आप गर्मा गर्म भटूरे को सर्व कीजिए। तो आज की ये जो है परफेक्ट भटूरे और छोले की पिन्नी वाले छोले और भटूरे की परफेक्ट थाली की रेसिपी आपको कैसी लगी। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, thanks for watching.